पेरिस ओलंपिक से भारत के लिए एक और खुशखबरी आ गई है। भारत ने ओलंपिक में दूसरा मेडल अपने नाम कर लिया है। 10 metre air pistol shooting event में मनु भाकर और सरबजोत की जोड़ी ने कांस्य पदक अपने नाम किया है। इससे पहले सिंगल इवेंट में मनु भाकर ने पहला मेडल देश को दिलाया था और एक बार फिर मनु भाकर ने सरबजोत के साथ मिलकर मिक्स इवेंट में देश को पदक दिलाया है। एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतने वाली मनु भाकर पहली महिला खिलाड़ी बन गई है। मिक्स इवेंट में मनु और सरबजोत ने कोरिया के खिलाड़ियों को हराया है। पेरिस ओलंपिक का आज चौथा दिन है और चौथे दिन भारत की ये बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। इससे पहले एक ही ओलंपिक में कोई भारतीय खिलाड़ी दो मेडल नहीं जीत पाया है। सुशील कुमार और पीवी सिंधु ने दो दो पदक जरूर जीते हैं, लेकिन ये दोनों मेडल अलग अलग ओलंपिक में जीते थे। मनु भाकर से पहले राज्यवर्धन सिंह राठौड़ साल 2004 में भारत के लिए सिल्वर मेडल जीत चुके हैं। इससे पहले अभिनव बिंद्रा ने बीजिंग ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था, फिर गगन नारंग ने ओलंपिक 2012 में ब्रॉन्ज मेडल जीता था और फिर विजय कुमार ने लंदन ओलंपिक 2012 में भारत के लिए सिल्वर मेडल जीता था। मनु भाकर की इस कामयाबी के बाद उनके परिजनों में भी खुशी है और मनु भाकर के पिता ने कहा कि देश को मनु भाकर पर गर्व है।
बारह साल से भारत को ओलंपिक में शूटिंग में पदक नहीं आया था, तो हमने भगवान को कहा था कि परीक्षा, कुंभ का मेला भी बारह साल में आ जाता है, तो इतनी परीक्षा ना लो बच्चों की और अपना आशीर्वाद बनाए रखो। हम वो भी अभी अब से पता चला कि मनु ने इतिहास रचा है, उसके लिए भी मनु को भी कॉन्ग्रेचुलेसन और पूरे देशवासियों को भी कि इस तरह से जैसे मनु ने किया, आगे आने वाले टाइम में और बच्चे भी करें।